नमस्कार दोस्तों, मैं RK ELECTRONIC JHARKHAND में आपका स्वागत है। आइए आज हम LED बल्ब देखते हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम होता है। अधिकतर सबके घरों में LED bulb मिलता है, है ना। ये LED bulb ख़राब है, आज इसको हम रिपेयर करेंगे, बहुत कम ही खर्च में रिपेयर करेंगे। आप भी देख लीजिए, ये आप कोई मैकेनिक के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी इलेक्ट्रीशियन को बुलाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने घर पर ही ठीक कर सकते हैं। देख लीजिए, मैं इसको लाइन एक होल्डर के माध्यम से इसमें लाइन दिया हूँ। देख लीजिए आप, इसमें कोई केवल ब्लिंकिंग कर रहा है थोड़ा थोड़ा। देख लीजिए आप, इसको मैं अभी ठीक करूँगा। तो मैं आप इसमें लाइन खोल रहा हूँ, आप देख लीजिए। तो इसको मैं ढक्कन इसका खोल दिया है, इसका कैप निकाल करके आप देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। ये देखिए दोस्तों, मैंने लाइन डाला है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, इसमें एक बल्ब फ्यूज हो चुका है। देखिए मेरा एलईडी जल चुका है। जिस बल्ब ख़राब है, जो बल्ब ख़राब है उसको आपस में शॉर्ट करने के ऊपर मेरा एलईडी ग्लो कर जाता है, यानी सही हो जाता है। लेकिन दोस्तों मैं वैसा काम नहीं करूँगा, इसमें पूरा प्लेट इसका जो आता है वो मैं चेंज करूँगा, है ना। अगर आपके पास प्लेट है तो ठीक है, नहीं है तो आप इसमें आप एक जम्फर लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये देख लीजिए, इस एलईडी का प्लेट यही है। ठीक है, इसमें एक बल्ब ख़राब है जो कि अभी हम जम्फर मार रहे हैं। इसको जम्फर मार करके हम चालू करेंगे। उसको आपस में शॉर्ट कर देना है सोल्डिंग के माध्यम से, है ना। अभी हम सोल्डिंग कर रहे हैं, बड़े अच्छी तरीके से सोल्डिंग कर रहे हैं। हम सोल्डिंग करके भी आपको बल्ब जला के दिखाएंगे। ये देख लीजिए, LED bulb ओके हो गया है, लेकिन इसका लाइफ बहुत कम होता है, जिसके कारण हम पूरा इसमें प्लेट ही चेंज करेंगे। बहुत कम खर्च में आता है प्लेट। आप इस प्लेट को भी आप मार्केट से ख़रीद करके आप अपने घर में लगा सकते हैं। देख लीजिए, अब मैं इस प्लेट को लगाऊंगा। ये न्यू प्लेट है, देख लीजिए, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। अब हम इसी को रिप्लेस करेंगे। इस तरह से सीरीज़ में काम हम अच्छा नहीं होता है, ये केवल आपको दिखाने के लिए मैं टेस्टिंग कर रहा था। तो हम इस प्लेट को बिल्कुल रिप्लेस कर देंगे, इसको हम रखेंगे नहीं, ताकि इसका लाइफ थोड़ा ज़्यादा हो। तो अभी हम सोल्डिंग का, सोल्डिंग के माध्यम से इसको हम खोल रहे हैं।
दोस्तों, अगर आपके पास प्लेट नहीं है तो आप इसी तरह से जम्फर मार सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन थोड़ा सा इसमें लाइफ कम होता है, जिसके कारण हम इसमें ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं देते हैं। पूरा प्लेट ही हम लोग रिप्लेस करते हैं। ये आपका ये टेस्टिंग था, जिसके कारण से मैं आपको दिखाना था केवल कि इस तरह से भी बल्ब को चालू किया जा सकता है। दोस्तों, मैं अभी खोल रहा हूँ। थोड़ा सा मेरा आयरन हीट कम है, जिसके कारण से अच्छी तरीके से सोल्डिंग पिघल नहीं रहा है। मैं थोड़ा सा वोल्टेज बढ़ा लेता हूँ स्टेबलाइज़र में। मेरा सोल्डिंग खुल रहा है, मैं सोल्डिंग को साफ़ कर रहा हूँ अच्छी तरीके से। ये देखिए दोस्तों, मेरा सोल्डिंग खुल चुका है। अब मैं इस प्लेट को निकाल रहा हूँ वहाँ से। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको हटा के फेंक दिया। अब मैं नया प्लेट लगाने वाला हूँ। ये देखिए, अब इसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि इस प्लेट में जो है सो प्लस और माइनस का पहचान है। प्लस को प्लस में ही दें, इसमें मार्का किया हुआ रहता है। अंदर से जो इसका लीड वायर जो निकला है वो भी लाल और काला में होता है। लाल को प्लस में दें और काला को माइनस में दें। दोस्तों, ये बात आपको ध्यान रखना होगा, नहीं तो आपका LED bulb जो है प्लेट वो ख़राब भी हो सकता है। इसलिए इस पर थोड़ा सा ध्यान देना है ताकि मेरा LED bulb ख़राब ना हो। दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, इसमें जो है ये बल्ब मेरा ख़राब हो चुका था। ये देख लीजिए, इसको मैंने शॉर्ट करके अभी जलाया था, इसको मैंने हटा दिया है। अब हम नया वाले प्लेट में हम सोल्डिंग कर रहे हैं, प्लस को प्लस में और माइनस को माइनस में। ये देख लीजिए, आपको हम जूम करके दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, प्लस है, इसमें प्लस का मार्क आपको दिखाई पड़ता होगा, आप देख सकते हैं। तो हमने ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल मेरा LED bulb ओके है।
ये देखिए दोस्तों, मेरा नया प्लेट लग करके ओके हुआ है, ठीक है। अब मैं इसका कैप लगाने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। मैं आर के इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में हमेशा रोज़ न रोज़ कुछ न कुछ नया नया वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। थैंक यू, धन्यवाद।